तो आज हम यहां पर नमन बैच की स्टार्ट कर रहे हैं देखिए यहां पर और नालंदा हाई सेकेंडरी स्कूल 2022 देश का साइंस का पर आपके सामने हम सॉल्व कर रहे हैं बड़ा मज़ा आने वाला है आए देखते हैं नंबर बन से कोश्चन सॉल्व करेंगे पहला कोशन क् म्तलब कलर चेंज होने गैरंटी है क्यों चेंज होंका कलर मैं हाईड्रोणी 1977 save u गाते हैं अब देखते… इससमें क्या कह रहा है भाई क्योंकि जो मूशन होता है तो आंसर इसका होगा 3 ठीक है ना कौन सा लिटमस फिपर है भाई साब मौस्ट लिटमस फिपर इंदा गिवन सेटप इस अच्छा एक चीज और मैं आपको दिखा दूँ देखें यहां पर आपने क्या दिया है test tube sodium chloride और H2SO4 क्या है भाई साब इसके अंदर H2SO4 यस तो यहां पर आपने H2SO4 डाला है और उसके बाद में उसके बाद में यहां पर gas निकली हुई है तो sodium chloride और H2SO4 यहां पर लिया गया है उसके बाद gas निकली हुई है और जो gas निकल रही है वो delivery tube से moist litmus paper को कुछ रंग कलर क करीगी तो the change in the color in the moitless paper in the given setup is due 2 तो वाइस अब देखी लिटमस paper के अंदर जो color आता है solution से कोई मतलब नहीं है solution तो अंदर है ना लिटमस paper ऊपर है और कुल मिलाकर के कौन सी gas बाहर निकलेगी H2 gas बाहर निकलेगी जिसकी वज़े से इसका color change होगा तो answer क्या होगा प्रिजेंस ओफ H plus iron in the H plus aqueous iron in the solution तो correct answer इसका हो जाएगा C only 3 ठीक है तो इसका पहला answer यह हो गया बोली clear है कि नहीं है ओके एनी problem बोलो भाई कोई problem है क्या चलो आंगे बढ़ते हैं देखिए next question है इंदा redox reaction भाई साब यह redox reaction दी गई है okay ध्यान दोगे यहाँ MnO2 जो है भाई साब MnO2 से रेखो oxygen छोड़ा लिया गया है MnO2 से oxygen छोड़ा लिया गया है oxygen का निकलना कहलाता है reduction क्या कहलाता है oxygen का निकलना reduction तो कह रहा है MnO2 is reduced in MnCl2 बिल्कुल सही बात है MnO2 जो है वो reduce हो गया है MnO2 का reduction हो गया है और यहाँ पर HCl का जो हुआ है HCl में oxide आके hydrogen में जोड़ गया है तो बिल्कुल सही बात है कि HCl का oxidation हो गया तो इसका correct answer है A MnO2 is reduced to MnCl2 and HCl is oxidized to H2O भाई C या किसी बच्चे ने लगाया है इसमें लिखा है MnO2 is भाई देखे आपके पास जो है आपके HCl की बात की जा रही है अब यहाँ पर HCl जो है HCl से hydrogen छोड़ा लिया गया है और HCl से hydrogen छोड़ा करके hydrogen HCl का छोड़ा करके Cl2 बन गया अच्छा अच्छा राइट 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 एच्छील का hydrogen छोड़ा करके oxygen का जुड़ना होता है oxygen का removal नहीं होता है तो इसका correct answer जो होगा A होगा बोलो clear हुआ कि नहीं हुआ बुक में क्या है बी है चलिए देखिए एक बार देखते हैं इसको यह दी बुक में इसका बी है तो rectify करते हैं इसका answer क्या है अच्छा सेंपल पेपर का question number 2 है ठीक है ठीक है देखते हैं ओके देखिए बच्चों तो high level concept में इसकी बात की जाए तो reaction को पहले लिख लो आप लोग थोड़ा सा दिमाग यहां पर ज्यादा alert होके बैठना नहीं तो आपको कुछ भी पढले पढ़ने वाले नहीं है MnO2 प्लस HCl MnO2 प्लस HCl ओके यह बदल रहा है देखे MnCl2 MnCl2 और प्लस H2O और प्लस क्या CL2 अब मैं आपको एक नया टर्म आपकी जिन्रीगी में आ रहा हूँ oxidation state oxidation state या इसका नाम सुन लो oxidation number ठीक ना मान लो किसी की oxidation state है plus 5 किसी की oxidation state क्या है plus 5 अगर वो plus 5 से घट करके अगर वो plus 5 से घट करके plus 2 पे चला गया है किस पे चला गया है plus 2 पे चला गया है oxidation नंबर यह दिक घट जाए तो बच्चों यह बोलते हैं reduction, क्या बोलते हैं इसको reduction, ये class11 वी का concept है, जो यहाँ मेरे को आपको मजबूर हना पड़ेगा तो इसको बोलते है, वेटा, reduction oxidation number अगर कम होती है बोलो, समझ में आया oxidation number अगर क्या होती बच्चों, कम होती तो तो क्या होगा reduction, क्या होगा उसमें reduction और अगर oxidation state बढ़ती है जैसे मान लिज़े आपकी oxidation state जो है वो बढ़ जाए ठीक ना मतलब जैसे Oxidation State जो है माइनस 1 से लेकर के आपकी Oxidation State हो जाए प्लस 1 तो बढ़ गया की घट गया बोलो बढ़ गया तो अगर आप कहते हैं कि Oxidation State बढ़ गई है तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हुआ है Oxidation हुआ है समझ गये तो यहाँ पर क्या हुआ है Oxidation तो मतलब अगर Oxidation नमबर बढ़ेगा तो Oxidation हुआ है और अगर Oxidation नमबर घटेगा तो क्या हुआ है Reduction हुआ है अब बच्चो ध्यान से देखो यहाँ पर इसका Oxidation नमबर क्या है यहाँ पर इसका oxidation नमर है बच्चो प्लस 4 क्या है बच्चो अब आप कहोगे सर इसका oxidation नमर प्लस 4 क्यों है बच्चो अब आप कहोगे सर इसका oxidation नमर प्लस 4 क्यों है बच्चो अब आप कहोगे सर इसका oxidation नमर प्लस 4 क्यों है यार, oxygen की valency minus 2 होती है, H2O होता है, यार, बच्पन से पढ़ते आ रहे हो, होके, H2O की valency होती है, oxygen की valency दो hydrogen जुड़े होते हैं, तो यहाँ पर होती ही minus 2, ओके, यहाँ देखो, यहाँ hydrogen किसमे है, plus 1 में है, और chlorine किसमे है, minus 1 state में है, ओके, clear हुआ की नहीं हुआ, अब यहाँ पर देखे, Cl2, एक chlorine की valency किती होती है, minus 1, होती की नहीं होती है, एक chlorine की valency किती होती है, minus 1, तो दो chlorine जुड़े हुए हैं, तो यहाँ पर valency किती हो जाएगी, minus 2, और इसके किती हो जाएगी, plus 2, लिए भाई, मज़ा आने वाला है, देखो, मैगनीज जो है, plus 4 से लेके कहाँ पे जा रहा है, plus 2 पे, दिख रहा है कि नहीं जा रहा है, तो बोलो कम हो गया कि ज़्यादा हो गया, कम हो गया, तो बताइए यहाँ पर क्या हो गया, reduction, क्या हो गया, reduction, मतलब MnO2 का, मैगनीज का, यहाँ पर MnCl2 में क्या हो गया, reduction हो गया, clear हुआ कि नहीं हुआ, तो यहाँ पर इसका क्या हो चुका है, यह reduction हो चुका है, बोलो clear की not clear, चलो भाई साब, अगला देखते हैं, यहाँ पे CL2 कितना है, माइनस 1, बोलो यहाँ नो, CL कितना है, HCL में, H है प्लस 1, और CL कितना है, माइनस 1, बोली यहाँ कि नो, ओके, अब देखे, यहाँ पे जो CL2 है, यह आपके सामने CL2 बैठा हुआ है, भाई, क्लोरीन जो है, खुद में चला गया, 0 में चला गया, देखे, मैं एक बात को दुबारा नहीं बोलूँगा, आप लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं, गलत बात है, अच्छे, सीरेसली होके पढ़िए, तो यहाँ पर यहाँ पर यह क्या है, 0 है, तो बताओ, क्या हो गया, माइनस 1 से 0 बढ़ गया, क् बढ़ने को क्या बोलते हैं, Oxidation, क्या बोलते हैं, Oxidation, तो चलिए, finally हमारा अंसर आ चुका है, HCl का क्या हो रहा है, Oxidation, और MnO2 का क्या हो रहा है, Reduction, तो आईए Option में पहचानते हैं, MnO2 का Reduction हो गया है, और HCl का Oxidation हो चुका है, बहुत अच्छे बच्चों, समझ गये, Correct answer हो गया, आपकी जागरुकता के काण इस Question को हमने थोड़ा सा Research किया, और हमारा अंसर आ चुका है, MnO2 जो है, वो Reduce हो चुका है, MnO2 है न, Magneze Oxide Reduce हो चुका है, तो पहला वाला Reduce हो चुका है, और दूसरा वाला क्या हो चुका है, Oxidize हो चुका है, बोले clear है एक्दम, ओके चलिए, Next Question चलते हैं, देखो भाई साब, क्या है ये, ओके, Third Question बन जाएगा, Which of the following a correct observation reaction in zone below, भाई साब सेटप दिया गया है, कह रहा है, Magnezeum Ribbon Burns and Brilliant, भाई साब बिलकुल अपने पहले चेप्टर की मेरे खाल से पहली activity है, और जिसमें हम Magnezeum के Ribbon को गर्म करते हैं, Mg, Magnezeum को बर्न करते हैं, Mg plus O2, और ये बना लेता है, 2Mg O, और ड्रेजलिंग चका चौंध की light, आँखों में काला चश्मा लगा करके इस experiment को करिएगा, नहीं तो ये बहुत आँखों में आपके एरीस का एक भी particle जाएगा, तो दिक्कत बन जाएगी, चलिए भाई साब, Next Question Question No.4 करते हैं, क्या आगया, Question No.4, Which of the following mirror can make parallel beam of light when light from the point source incident on it, ओ भाई साब, कह रहा कि बताएगे, इसमें से कौन सा mirror है, जो parallel beam of light बनाता है, जब light जो है किसी point source से incident होती है, तो देखे भाई साब, अगर आपके पास कोई object जो है किसी focus में रखा हुआ है, कहां रखा हुआ है, फोकस में, तो convex के, concave के अगर mirror में आगर आप किसी चीज़ को focus में रख देंगे, तो concave के आगर आप यहां पे focus में रख देंगे, तो यहां से जो light आएगी, यह parallel beam बनाएगी, तो भाई साब, concave mirror तो हो गया, concave mirror, concave mirror हो गया, तो concave mirror यह बैठा हुआ है, okay, plane mirror, plane mirror, यह तो बिल्कुल गलत बात हो गई, एक मिनट भाई साब, अब देखिए, दूसरा, देखिए, दूसरा कह रहा है, कि convex mirror as convex lens, देखो भाई साब, convex lens जो होता है, from point source incident on it, convex lens ले लिजे, यहां पर कोई point object बैठा हुआ है, अगर इससे चलने वाली raise होती ही focus से, तो after the reflection क्या हो जाती है parallel तो बिल्कुल है, भाई साब, concave mirror भी है, और convex lens भी है, तो correct answer कौन सा होगा, A, correct answer कौन सा होगा, A, चलिए, ओके, next question, यह हो गया है, पहला, दूसरा, तीसरा, चोथा, अब इसके बाद देखते हैं, भाई साब, a person can see distinctly, a person cannot see distinctly object kept beyond 2 meter, भाई साब, एक इनसान है, और वो minus, minus नहीं है, 2 meter है, यह जादा उसके आंगे को देख नहीं पाता है, भाई सा मतलब इसको दूर का नहीं दिखता है, इसको दूर का नहीं दिखता है, दो मीटर से जादा का नहीं दिखता है, तो आपको lens बताना है, तो 2 meter से दूर का नहीं दिखता है, इसको मतलब negative power का चस्मा लगेगा किस पावर का negative मतलब positive वाले तो वैसे ही निपट गए तो मतलब answer या तो यह होगा या तो यह होगा बुले clear बुले clear हुआ कि नहीं हुआ ठीक ना तो देखे यहां पर आपको निकालना है कि वो नहीं देख पाता है तो आपको निकालना है power तो power is equal to one upon focal length बुले yes or no अंसर होगा, माइनस 0.5 डियाप्टर, B is the correct option, बोलो clear है, ओके, the danger signal, installed in the top of the building, red color, भाई साथ, red color की scattering सबसे कम होती है, क्योंकि red color की wavelength क्या होती है, सबसे जादा, सबसे जादा wavelength होती है, भाई साथ, red color की, देखो, विब गयोर, बोलो विब गयोर, तो red color सबसे नीचे है, मतलब सबसे गाढ़ा color, और सबसे गाढ़े color की wavelength क्या होती है, सबसे जादा, और जो सबसे जादा color होता, उसकी scattering सबसे कम होती है, तो answer है, B, is scattered the least by smoke और fog, नहीं, बिल्कुल नहीं, answer होगा, B, is scattered the least, भाले कुछ भी हो, smoke भी पार्टिकल हेक तरीके, dust पार्टिकल भी पार्टिकल है, और smoke भी पार्टिकल है, clear हो गया, तो smoke का भी उतना ही असर पड़ेगा, जितना उसका असर पड़ेगा, चलो भाई, question number 7 पे बात करते हैं, material भी चलाओ to larger current flow through the damage call, भाई साब इतना रद्दी question, conductor, क्या होता है ये, conductor, unit of specific resistance, भाई रो ले, याद आया, क्या बताया था, रो, क्या बताया था, रो, याद आ गया, तो यह fire formula याद करो, r equal to rho, ले, याद आ गया, तो rho equal to हो गया, r upon l, r upon l, याद आ गया, तो resistance को किस में आपते हैं, ओम में, किस में आपते हैं, ओम में area क्या होता है, meter square upon में meter, meter से meter क्या हो गया, cancel answer आया, oh meter, कौन सा option है, she is the correct option, oh meter, क्या हुआ, गलत कराए गया, oh meter, चलो जी, question number 9 पे आ जाओ, choose the incorrect statement from the following, incorrect statement, चूज करो in following statement में से पहला, the direction of magnetic field at a point is taken to the direction in which north pole of a moving magnetic, north pole of a magnet compass needle points, बिल्कुल सही बात है भाई साब, मगर गलत statement देखना है, ये सही है, magnetic field lines are close curve, सत्यवचन, if magnetic field lines are parallel, are equidistant, they represent zero field distance, काई को, बिल्कुल गलत है भाई साब, अगर magnetic field parallel है, तो भाई साब, ये जो field होगा, इसको बोलेंगे, uniform field, क्या बोलेंगे, uniform field, अगर कहीं पर field zero होगा, तो वहाँ पर field line ही नहीं होगी, यहाँ पर तो field line है, मतलब असका answer कौन सा, C वाला correct option होगा, क्योंकि उन लोगों ने बुला था, गलत कौन सा है, और गलत C वाला है, तो गलत है, भाई साब D देख लेते हैं, D वाला क्या कहीं रहा है, relative strength of magnetic field, shown by the degree of closeness of the field line, भाई बिल्कुल सही बात है, ये कहारा, जितनी जादा lines of forces, आपके पास में होगी, उतना field strong होगा, और जितनी field lines of forces कमजोर होगी, उतना field कम होगा, तो बात बराबर सही है, एकदम सही बात है, चलो भाई साब, अगला question number 10, सुनो ध्यान से मेरी बास सुनो, in the arrangement of the shown in figure, there are two coils, wounded on the non-conductive cylindrical keys, not inserted, the keys inserted and later removed then, देखो भाई साब, जैसे तुम यहाँ पर switch को on करोगे, बोलो yes on no, इससे current जाएगी की नहीं जाएगी, और जैसे current जाएगी तो solenoid बन जाएगा की नहीं बनेगा, और solenoid बन जाएगा तो यह वाला north और यह वाला south, yes on no, तो magnetic field जाएगा की नहीं जाएगा, और magnetic field जाएगा की नहीं हो जाएगा, और जब magnetic field जाएगा की नहीं हो जाएगा, तो आपको मैंने बताया था कि अगर एक, अगर मैंने बताया था आपको mutual induction याद है, bum फूटे पडोसी के यहाँ और मजे ले हम, इसको बोलते हैं कि हम mutual induction याद आया, तो इधर flux change हो रहा है, magnetic lines इधर की है, बगर हमारे उपर आकर के connect हो जाती है, तो इसके कारण हमारे circuit में current flow होना सुरू हो जाएगी, बोली yes or no, तो बाई साब current flow होना सुरू हो जाएगी, ठीक है ना, चलिए तो पढ़ते हैं, सुनो मेरी बात, तो देखिए इसको क्या होगा, current flow होना सुरू हो जाएगी, अब option पढ़ते हैं, the deflection of the galvanometer remains zero throughout, बिल्कुल गलत बात, जब current flow होगी तो dance तो करेगा ना, galvanometer, अगला, there is a momentarily deflection in the galvanometer, but it dies out shortly, and there is no effect when key is removed, बिल्कुल गलत बात, तीसरा, there is a momentarily galvanometer deflection that die out shortly, the deflection in the same direction, there are momentarily galvanometer deflection that die out shortly, the deflection are in opposite direction, हाँ जी, correct answer इसका है D, correct answer इसका क्या है, D answer होगा, देखिए क्या कह रहा है, इसका D option क्यों है, ये समझ लीजिए, देखिए इसका D option क्या है, देखिए दो परिस्थितियां आपके पास दी गई है, number one, जब आप key को on करेंगे, जब आप key को on करेंगे, और number two, जब आप key को off करेंगे, जब आप key को off करेंगे, चली, तो देखिए दो situation है, एक बार आप key को on करते हैं, पर जब आप की को off करते हैं, तो जब आप की को on करते हैं, तो magnetic field बढ़ना शुरू होता है, तब यहाँ current बनेगी, और आपका जो deflection होगा वो एक direction में जाएगा, मतलब जैसे यह coil यहाँ थी, तो काटा इधर से इधर हो जाएगा, coil नहीं काटा, और जब आप switch को off करोगे, त current पहले जादा थी, जादा से क्या हो जाएगी कम, और जब current कम होगी, तो फिर से क्या होगा, magnetic field कम होएगा, तो एक situation में magnetic field बढ़ेगा, और एक situation में magnetic field कम होएगा, तो दोनों situation में deflection आएगा, अब जिस समय magnetic field बढ़ेगा, तो direction अलग होगी, और जिस समय घटेगा, तो direction अल सुनिए, सुनिए, कह रहा है कि जिस समय आप key को remove करोगे तो कोई effect नहीं होगा, अरे क्यों नहीं होगा, जैसे तुम key को निकालोगे, मतलब switch को off करोगे, ये बताओ कि magnetic field कमेगा कि नहीं कमेगा, और जैसे magnetic field कमेगा, तो फिर से इसके अंदर क्या हो जाएगी, क्योंकि current का बनना किस पर depend करता है, magnetic field के change पर, तो magnetic field दो ही परिस्थितियों में change होगा, एक जब आप switch on करोगे, एक आप जब switch off करोगे, समझ मैं है न, जब आप switch on करोगे, तब magnetic field बदलेगा, और जब switch off करोगे, तो magnetic field बदलेगा, बोलो समझ मैं है कि नहीं है, clear है, ओके, चलिए, which of the following is not considered as the crystalline, coal को crystalline नहीं माना जा सकता, तो उसका correct answer क्या है, A, बोलो clear है, चलो, भाई साब, ट्रॉपिक मूमेंट, ये तो आपन को आता नहीं, भालो जी, बले-बले, ठीक है न, जो, तो भाई साब करेस का answer सी है, देख लीजेगा, आप लोग बाकी, ओके, वो ठीक है, आप देख लीजेगा, the final product of the glucoses, ये भी आपन को जानकारी नहीं है, इसकी, the ability of cell divided into several cells during the reproduction of plasmodium, यार, plasmodium में क्या होता, multiple fission, चलो, भाई साब, तो plasmodium का याद है, मेरे को multiple fission होता है, ठीक न, which of the first enzyme to mix with the food in digestive tract, भाई, digestive tract के लिए, amylase होता है, मेरे खाल से, हाँ, भाई साब, a bisexual flower contain stammens, scarples, भाई, दोनों होता है, इसमें, है न, चलो, भाई साब, यह हो गया, इसके बाद आ चुका है, हमारा assertion, reason type का, ठीक है, सत्त्रमा question, DNA, चलिए, 17 question का छोड़ दीजे, भाई साब, यह है न, assertion region, 18 question का देखिए, 18 question का क्या है, following are the structure, isomers are butane, ठीक है न, कह रहा है कि, isomers are butane, कह रहा, number one reason, structure, isomers have the same molecular formula, बड़े, different in their structure, कल बताया था मैंने isomerism, तो भाई साब, यह हो गई, इसकी definition, और यह हो गया, इसका example, बोलो, yes or no, तो यह हो जाएगा, statement है न, तो देखिए, assertion and reason, बोथ are true, दोनों क्या है, true है, मगर इस वाले का explanation यह है, इस वाले का explanation यह है, yes or no, तो क्या हो जाएगा, यह दो बोथ are true, and assertion is the correct explanation of reason, बोलो, yes or no, पहला है, a and are true, and r is the correct explanation of a, a, r is the correct explanation of a, एक मिनट, r is the correct explanation of a, हाँ ठीक है, correct बिल्कुल, सही कहे रहे हो, r is the correct, क्योंकि यह इसका explanation, right, sorry मैं बोल गया था, r is the correct explanation of a, यह इसका explain करेगा, okay, next करते है, a fuse wire always connected in parallel with the main line, लो भाई साब, a fuse wire is always connected with the parallel with the main line, a current larger the specified value, so flow through the circuit fuse, fuse wire melts, देखिए भाई साब, fuse wire को आप parallel में कहे को जोड़ेंगे, fuse wire को हमेशा series में जोड़ जाता है, किस में जोड़ जाता है, series में, देखिए कैसे, यह आपके पास में कोई, रुख जाएए, रुख जाएए, देखिए अभी आप, चलिए, देखिए, fuse wire है, fuse wire को आपको, fuse wire को आप parallel में क्यों जोड़ोगे भाई, fuse wire हमेशा जो होता है, series में जोड़ा करता है, fuse wire को आप parallel में क्यों जोड़ोगे, जैसे यह circuit आ रहा है, बूले यह सौन्नो, यह circuit आ रहा है, यह plus है, और यह क्या है, माइनस है अगर आप इसको पैरलेल में जोड़ देंगे फ्यूज को तो बताइए ये मेंल लाइन तो चालू रहेगी ना ये तो ओड़ जाने को ओड़ जाएगा बोलो यह सो नो बट यदि आप फ्यूज वायर को मेंल लाइन में सिरीज में जोड़ देंगे तो अगर ये मेंल लाइन के फ्यूज उड़ जोड़ देंगे तो आंगे की सपलाई की जोड़ जाएगी ठब हो जाएगी और आपका सरकिट चालू नहीं रहेगा मगर इस केस में सरकिट चालू रहेगा तो फिं वायर को किसमें जोड़ा रहे हो आप यह तो देखो ना कनेक्शन बंद होने वाली बात नहीं है फ्यूज वायर की बात अलगे फ्यूज सेफ्टी डिवाइस है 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 और तो रहने दो ना इसीलिए तो सीरीज में जोड़ रहा है आप उस दोनों को चीज को जोन क्यों रहे हो आपसे यह नहीं पूछा कि डॉमेस्ट्क सप्लाई कैसी यह होना चाहिए अरे जोमेस्टिक प्लाई के बारे में नहीं पूछा गया बच्चों ये फ्यूस वाइर के बारे पूछा गया कि फ्यूज ओड़ दिया ये लो फ्यूज ओड़ दिया लो क्या होगा जिस दिन करेंट जाद आएगी तो फ्यूज अपने आप उड़ जाएगा बुलो हां और यह उड़ने से बच जाएंगे कि यह भी नपड़ जाएंगे अच्छा कैसी बात कर रो क्यों बच जाएंगे फ्यूज ओड़ जाता तो यह तो बच जाते ना बस तो भाई विज्ञान साइन्स को दिमाग खोल के पढ़ने के आदट डालो भाई चलो अगला कोश्चन कोश्चन अबर 20 एसर सन ओन फ्रीली फॉलिंग सस्पेंडिंग अ करेंट ग्राइनिंग स्वालिन आइट कम्स तू आए कि अन फ्रीली फॉलिंग करेंट केरिंग सॉलेनोइड इट कम्स तू रेस्ट इन जोग्राफिकल नॉर्थ सौट डारेक्शन अगर किसी सॉलेनोइड को किसी करेंट केरिंग सॉलेनोइड को आप जो ग्राफिकल नॉर्थ सौट डारेक्शन में यदि फ्री फॉल करा दें तो यह रेस्ट में आ जाएगी reason है one end of the current carrying straight solenoid behaves like a north pole and the other end behaves like a south pole just like a bar magnet ओके तो बच्चो question number 20 जैसे ही हमें solution मिलता है बात करते हैं इस पर ओके देखे बच्चो question number 20 जो है जिसको मैं समझ बैटा था कि ऐसा लग रहा था कि magnet को आपन उपर से नीचे गिरा रहे है solenoid को देखे concept क्या है इसमें करा on a freely suspending current solenoid current carrying solenoid तो बहुत easy concept है इसमें कि यह आपने एक धागा बांदा है और यहाँ पर एक solenoid है इस तरीके से solenoid है यह देखे यहाँ पर एक solenoid है और solenoid में आपने धागा बांद करके इसको ऐसे लपटा के रोग दिया है तो आपको पता है कि जब भी solenoid में हम current भेजते हैं तो solenoid तो कहलाती है तो उसका एक पोल क्या बन जाता है north और एक पोल क्या बन जाता है south तो यह किसके जैसे बीवेब करता है बार मेंगनेट के जैसे अब बार मेंगनेट जो होता है वो कहाँ पर ठहरता है नौर्थ में और south में, तो ये भी solenoid है, तो north और south में ही ठहरेगी, तो इसका पहला answer सही है, और दूसरा answer क्या कह रहा, one end of the current carrying solenoid becomes as north pole, and the other becomes as south pole, just like a bar magnet, तो दोनो statement सही है, and assertion दोनो true है, और इसका answer क्या होगा, a, first वाला, both a and r are true, and r is the correct explanation of a, तो इसका first answer होगा, कोई नई बात नहीं है, ह हमने क्या confusion पाल लिया, हमने ये confusion काल पाल लिया, कि भाई साब, solenoid को अपन हवा में नीचे गिरा रहे है, हमें लगा, हवा में नीचे गिर रही है, but एक word देखे, ध्यान से गिर नहीं रही, यहां पर word लिखा, suspended, suspending मतलब लटकी हुई है, suspending मतलब लटकी हुई है, तो दुनिया का कोई भी metal होता है, वो कभी न कभी अगर free state में रखोगे, तो अपने उपर जो होती है, किसकी sulfur की और oxide की परत जमा लेता है, तो magnesium जो होता है, उसका उपर वो हो जाता है, rusting हो जाती, क्या हो जाती बच्चों, rusting, और अगर आप उसके अंदर coating of oxygen लगी रहती है, और यदि आप उसको रगड़ोगे नहीं, तो pure magnesium जो है, आपको नहीं मिलेगा, आपके उसके उपर oxide की layer चड़ी रहती है, इसलिए आप उसको clean करते हो, तब वो आता, बोलो clear हुआ की नहीं हुआ, बोलो clear है, हाँ, यस clear है बच्चों, बैराइट दा बैलेंस chemical equation, तो आपके नहीं है, तो 4 plus ALCL 3, चलिए, इस्टे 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 फ्लेमिंग लेफ्ट-Hand rule, बहुती सिंपल क्वेशन आया, इस्टे फ्लेमिंग लेफ्ट-Hand rule, तो क्या बताया था इसमें, इस्ट्रेच, इस्ट्रेच इन योर फ्रंट फिंगर जिसको बोलते में फिंगर, म the thumb of your left hand such that they are mutually perpendicular, so if your four finger representing the magnetic field, your middle finger representing the direction of current, then the thumb will represent the direction of force, यह था इसका, what are the difference between autotropic, nutrition and hydrotropic, यह तो बायो वाला पाट है, write a short note, और conservation of forest था भाई साब, यह इसमें तो कथा कहानी रिखनी थी, conservation of forest की, क्योंकि sodium जो होता है sodium जो होता atmosphere के साथ H2 के साथ react करता है और क्या बनाता है अपना oxide बनाता है और साथ में H2 gas release करता है वो H2 gas release होने के कारण बहुत सारी H2 gas बहुत तेजी से release होती है जिसकी वज़े से fire catch कर लेता है What would be the electron dotted structure of a molecular of sulfur which is made up of the 8 sulfur तो भाई साथ S8 बनाना था क्या बनाना था आपको S8 तो आपके S8 का electronics S8 का structure बनाना था electron dotted structure बना लिया कि नहीं बनाया चलिए तो यह आपके NCRT में दिया हुआ है which is made up of the 8 electron चलिए next write the four properties of the magnetic free lines north pole से निकलती है south में जाती है close continuous होती है कभी तूटती नहीं है magnet के बाहर north से south magnet के अंदर south से north pole के पास यह गनी गनी होती है pole से दूर जाओगे तो दूर दूर हो जाती है clear हो गया और किसी भी point पर यह एक दूसरे को intersect नहीं कर सकती है क्योंकि intersect करती है तो एक point पर दो intensity मिल जाएगी चलिए question number section C 27 when you mix solution of lead nitrate and potassium iodide भाई साब lead nitrate और posetum iodide यदि आप mix करोगे तो क्या बन जाएगा आपके पास आपके पास बन जाएगा lead iodide क्या बन जाएगा lead iodide जो की yellow color का precipitate है तो what is the color yellow write the balance chemical reaction ये देखो भाई साब lead nitrate PBNO3 plus KI equal to okay तो 2Ki that is equal to PBNO3 HNO3 यहाँ पे देखिए PBNO3 hold twice तो क्या बन जाएगा PBI2 plus 2KNO3 ये reaction हो जाएगी आपकी write the balance chemical reaction चलो ये भी हो गया is this double displacement reaction जी हाँ ये double displacement reaction ही है चलिए अगला redraw the circuit question 12 putting an emitter and measure the current through the register and voltmeter to measure the voltmeter कहरा है इस circuit को use करके भाई साब आप बताईए कि इसका circuit का diagram कैसा होगा जिसमें emitter और voltmeter होगा तो ये तो बहुत ही simple question था भाई साब ये 3 resistance लगे हुए थे बोली हाँ 3 resistance लगे हुए थे अगर आपको voltmeter निकालना है voltage लगाना है तो इसके across में कहीं भी आप voltmeter लगा दीजे और series में क्या लगा दीजे? emitter क्योंकि emitter हमेशा series में जुडता है और voltmeter हमेशा parallel में जुडता है ये लिए भाई साब हाँ जी भाई साब यह हो गया पहला बाला part read raw measure the potential difference equals 12 ohm register what would be the reading of the emitter अच्छा इसमें reading तो दी नहीं है तो ये question बतल दिया होगा है इन लोगोंने है ना चलो चलो ठीक है चली write the equation of the reaction iron with the steam हाँ भाई साब iron की steam के साथ reaction तो बताई थे मैंने Fe plus 3H2O equal to Fe 2O3 2Fe है ना Fe 2O3 हाँ clear हो गया और plus कितना हो जाएगा हाँ वो हाँ वो चल जाएगा जो आपके book में लिखी हुई ने reaction आपके हाँ बिल्कुल फिर क्या बना है बताईए हाँ 4S2 फिर क्या बना Fe 2O3 Fe 3O4 बिल्कुल यही reaction आपको याद रखनी है ठीक ना Fe 3O4 प्लस जो भी H2 H2, H2 निकलेगा जो भी चलिए अगला calcium with water calcium with water तो भाई साब calcium with water CA plus H2O CA plus H2O तो क्या बन जाएगा एक मिनट भाई साब CA plus H2O calcium की water के साथ reaction तो देखे यहाँ पर बच्चों की यहाँ जो है calcium with water तो calcium जो है अगर आप hot water लेते हैं या steam water लेते हैं तो reaction करेगा बट calcium जो होता है cold water के साथ कोई reaction नहीं करता है तो I think यहाँ पर cold water का segment है तो आपको answer यहाँ पर लिखना पड़ेगा no reaction ठीक है ना तो यदि यहाँ पर है केवल water दिया गया है तो मेरे को लग रहा है कि यहाँ पर no reaction होना चाहिए ठीक है चलिए अगला है potassium with water तो भाई साब यह तो बहुत violent reaction हो जाएगी okay K plus H2O potassium plus H2O तो यह क्या बन जाएगा आपका potassium का hydroxide बन जाएगा okay H2 gas निकालेगा potassium hydroxide बनाएगा तो है टूगे से H2 gas देखिए कैसे निकाल पाएगा भाई water के तूँ molecule ले लिजे potassium hydroxide लिजे ले देते हैं तो यहाँ पे हो गया के ओ एच के भी दो ले लिजे टूटू के वेच प्लस H2 हाँ यह बात तो सही है क्योंकि H2 gas निकलती है तभी वो blast होता है क्योंकि जो blast की process होती है वो H2 gas की वज़े से हुआ करती है ठीक है चलिए अब अगला question है draw the structure of the following compound ethanoic acid बाइस आप ethanoic acid का structure बनाना है याने CS3COOH bromopentane याने की pentane याने की C5H11 और क्या लग जाएगा BR इसका इसका answer है no इसका answer आएगा no, क्योंकि दोनों के functional group ही अलग अलग है, तो भाई दोनों बलग जाएंगे, कहां से होगा, चलो, question number 30, deeps of the plant, भाई साब छोड़ दो, बायो का question है, what are the problem used by the non-bio-degradable waste, तो भाई साब non-bio-degradable waste को छोड़ दोगे, तो soil की fertility खराब कर देंगे, यह भी कर लीजेगा, जो घुलते नहीं है, जो decompose नहीं होते हैं, अगला question है, aqueous solution of SCL, SCN, S2SO4, S3, characterize the, यह नहीं सो करते हैं, explain, क्यों, भाई साब बहुत ही simple question ही, यह सब hydrogen plus ion release करते हैं, मगर यह hydrogen plus ion release नहीं करते हैं, ओके, यह सब hydrogen plus ion release करते हैं, और बाकी के बाकी जो होते है हो hydrogen plus ion release नहीं करते हैं, चलिए, come back, आगे देखते हैं, write the electron dot structure for the sodium, sodium का electron dot structure, magnesium and oxygen, इनके लिए आपको electron dot structure show करना है, तो sodium, magnesium, oxygen का बना लेंगे अप लोग, कोई problem तो नहीं है नहीं, इसमें, show the formation of the Na2O and MGO by the transfer of electron, लिए भाई, Na2O, अब इसमें आपको क्या करना था, Na2O का ionic structure बनाना था, by the transfer of electron, बिल्कुल सही बात है, तो आपके पास क्या लेंगे देखो, दो Na लेंगे, और दो Na जो है, दो Na क्या करेगा, दो Na दो electron leave कर देगा, और क्या बना लेगा, टो Na plus, और प्लस दो electron leave कर देगा, बोलो समझ में है कि नहीं है, क्योंकि एक sodium एक electron चोड़ेंगे 2, और यह आपके पास oxygen है, इधर उधर बाते मत करो, देखो ध्यान से, यह oxygen है, यह छोड़े हुए 2 electron को ले लेगा, 2 electron ले ले लेगा, तो क्या बना लेगा, O minus 2, और 2 Na plus, और O minus 2 आपस में जोड़कर क्या बना लेंगे, 2 Na, O, sorry, Na2O, क्या बनाएंगे, Na2O, यही तो लिखा है, हाँ, थर्ड वाला, what are the ions present in these compound, भाइड़े, sodium plus और oxygen minus 2, Na plus और O minus 2 आपस में प्रेजेंट है, चलिए, 37 बता दूँ, 37, 37 देखिए, ओ भाई सब, कितना खदरनाक लिखर की, पूरी रमान लिखर की, 37, चलो आजाओ भाई, पढ़ते हैं, ओके बिटा, Read the following and answer, and answer any 4 questions from 1 to 5, भाई देखो 5, question number 1 से लेके 5 तक दिया गया है, अब इसके बाद कहा रहा है पड़ो, The spreading of light is by the air molecules, is called spatter, scattering of light, मतलब air के molecule से light का जो फैल जाना, light का छेतर जाना होता है, scattering of light, The light having least wavelength scatter more, जिसकी wavelength काम होती, वो scatter more होता है, सबसे wavelength काम किस कलर के होती, blue color की, violet color की, तो violet color की wavelength सबसे काम होती, मतलब violet color सबसे ज़्यादा फैलेगा, और red color सबसे कम खैलेगा, The sun appears red at sunrise and sunset, भाई, question तो देख लें दो, Appearance at the blue sky is due to the scattering of light, the color of the scattered light depends on the size of the particle, The smaller the molecule, atmosphere scatters smaller wavelength of light, the amount of the scattering of light depends on the wavelength of the light, When light enters from sun to earth atmosphere, it gets a static, that particle and the air molecule present in the atmosphere, The path of the scattering sunlight entering the dark room through the fine hole is when seen because scattering of the sunlight by the dust particle present in the The path inside the room, चलो भाई साब, the astronaut by spaceship the color of the earth is black, Black, हाँ, चलिए, अदा एस्ट्रोनाट इन स्पेसिप दा कर्थ आप दा अर्थ अर्थ एपियर्स भाई, चलो, at the time of sunrise and sunset, the light has to travel, भाई या longest distance, क्योंकि जो जिस समय sunrise और sunset होता है, तो sun सबसे दूर condition में हुआ करता है, ओके इस तरीके से अर्थ की shape है, तो light को सबसे ज़्यादा travel करना परता है, चली तो answer है इसका A, the color of sky appears blue, due to scattering of light by the air molecules, dispersion of light, dispersion बिल्कुल नहीं है, refraction बिल्कुल नहीं है, answer है scattering, scattering of light by the air molecules, at the time of sunrise and sunset blue, blue color scattered and red colors reaches to our eye, red color scattered and blue color, green and blue color scattered orange reaches to our eye, भाई सब देखो, सारे color scatter हो जाते हैं, मगर red color scatter नहीं होता है, जिसकी वज़े से हमको sunlight during the sunset और sunrise हमको वो लाल दिखाई देता, तो इसका answer होगा none of these, क्योंकि all color nearly scattered बड़ जो है, अच्छा बड़ एक चीज़ देखो, इसमें यहाँ पर दिया है, blue color is scattered and red color reaches our eye, तो यह जो answer है, इसको support कर रहा है, जो A वाला answer है, इसको support कर रहा है, हाँ, blue color तो scatter हो जाता है, मगर red color जो है, वो scatter नहीं होता और हमारी आँखों तक पहुंचता है, ए अपसन है इसका, चलिए, question number 38 बन गया की नहीं बना, 30 number 8 बता देता हूँ, चलिए देखे, which of the metal less reactive than hydrogen, कान का मंगल जानूफ हैसन का परवाना है, क्यों, चलिए, मतलब copper हो गया, which of the following metal is more reactive than the hydrogen, hydrogen, iron हो गया है, चलिए, which of the following metal vaguously react with the oxygen, sodium, sodium हो गया सबस्यादा रेक्टिविटी, which of the following represents the correct order of the reactivity, दो देखो भाई, मंगल है ना, मंगल, देखो भाई सब, A option, क्योंकि sodium, sodium का पाद मैगनेशियम, मैगनेशियम पाद अलुमीनियम, फिर copper, तो correct answer इसका है, चलो clear हो गया, hydrogen gas not evolved when a metal reacts with the nitric acid, भाई सब क्योंकि जो nitric acid होता है, nitric acid होता है, वो क्या कर देता है, इसका oxidation कर देता है, it oxidizes as to produce water, becomes a negative to hydrogen nitrous oxide and to because, but, but कह रहा है, इसमें से कौन सा metal जो है, वो evolve करके H2 gas देगा, हाँ, तो इसको आपको देखना पड़ेगा solution, हाँ, यह exceptional case है, तो यदि आपने रटा हो, तो इसका answer देख लिए, कौन सा बताई प्लीज, C, sure na, चलिए ठीक है, done,